नमस्कार, स्वागत है आपका खबरों का पंचनामा में। मैं हूं आपके साथ पूजा। हम लेकर आए हैं देश और दुनिया की पांच बड़ी खबरें, जिस पर चर्चा के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
सबसे पहले नजर हेडलाइंस पर। जेल में अय्याशी काट रहे Satyendar Jain का एक और नया वीडियो आया सामने। बाहर से आ रहा था खाना, जेल अधिकारियों से एक दिन में रिपोर्ट तलब। सीसीटीवी फुटेज लीक होने पर दिल्ली हाईकोर्ट पहुंचे Satyendar Jain. कर्नाटक के बाद अब पश्चिम बंगाल में हिजाब पर बवाल, भगवा गमछा डालकर स्कूल पहुंचे छात्र, दो छात्र गुटों के बीच जमकर हुई मारपीट, परीक्षा रद्द। श्रद्धा मर्डर केस में नया खुलासा, श्रद्धा ने दो साल पहले ही पुलिस में की थी शिकायत, आफ्ताब देता था जान से मारने की धमकी, पर नहीं हुई कोई कार्रवाई। चुनाव आयुक्त की नियुक्ति पर सुप्रीम कोर्ट सख्त, सुप्रीम कोर्ट ने कहा हमें बताएं क्या प्रक्रिया अपनाई, साथ ही चुनाव आयोग की नियुक्ति में सीजीआई को भी करे शामिल। बिहार के सीएम नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव से मिले Aditya Thackeray, Patna में हुई मुलाकात, मुलाकात को लेकर सियासी हलचल तेज। आज की सबसे पहली खबर में बात जेल में अय्यासी काट रहे Satyendar Jain की। मनी लॉन्ड्रिंग केस में जेल में बंद Satyendar Jain का एक और नया वीडियो सामने आया है। नए वीडियो में Satyendar Jain होटल से लाया हुआ खाना खाते दिखाई दे रहे हैं। जेल में वीवीआईपी ट्रीटमेंट का लुत्फ उठा रहे हैं। वीडियो के सामने आते ही Satyendar Jain के वकीलों ने कोर्ट का दरवाजा खटखटाया और वीडियो के प्रसारण पर रोक लगाने की मांग की है। पर स्पेशल खाने वाले वीडियो पर कोर्ट काफी ज्यादा सख्त है। जेल अधिकारियों को पूछताछ के लिए समन भेजा गया है। कल इस पर सुनवाई होनी है। Satyendar Jain का एक और नया वीडियो, काफी अय्यासी से जीवन व्यतीत कर रहे हैं Satyendar Jain.
देखिए, ये तो सारे नियमों की धज्जियां उड़ गई। पहले दुनिया भर में जो जेल के अंदर किसी के मोबाइल निकल रहा है, हथियार निकल रहे हैं, रैकेट चल रहा है, इस तरह की सेवाएं हो रही है, तो लोग कहते थे कि तिहाड़ भेज दो। लेकिन अरविंद केजरीवाल कट्टर ईमानदार, उसके ही प्रशासन के तहत आता है ये तिहाड़ जेल। इसे इन्होंने धर्मशाला बना दिया। एक दो केसेस नहीं है, चार पांच केसेस अभी पिछले छह महीने में आए हैं जिसमें यह मालूम चल रहा है कि तिहाड़ जेल जिस चीज के लिए पूरे देश में जाना जाता था, अब यह अय्याशी का अड्डा बन गया है।
Satyendar Jain वहां घर का खाना खा रहे हैं और कोर्ट पहुंच गए। My Lord, मेरा वेट पहले 103 था, जेल में खाना नहीं मिल रहा है, 75 किलो का हो गया हूं, दुबला हो गया हूं, मरने वाला हूं। तमाशा चल रहा है। केजरीवाल कब तक इस अय्याश जेल मंत्री को अपने कैबिनेट में रखेंगे? कब तक इनडिफेंसिबल को डिफेंड करते रहेंगे? कोर्ट में कल सुनवाई होगी और ये आदमी, ये नटवर लालों का गैंग, राजनीति में ट्रांसपेरेंसी लाना है, पारदर्शिता की लड़ाई लड़नी है इस फ्रॉड ने, और कोर्ट में जाकर के अर्जी लगा रहा है कि जेल के अंदर जितने काले कारनामे इस वीडियो के जरिए बाहर आ रहा है इसको छुपा दो। केजरीवाल ने राजनीति की जितनी भी गंदगी है सबको आत्मसात कर लिया है। यह समझ में नहीं आ रहा कि कब तक ये जेल मंत्री जो जेल के अंदर Massage करवाता है, वीआईपी ट्रीटमेंट लेता है, जैसे कोई वो रिसोर्ट हो गया हो, उसे कब तक बर्खास्त नहीं करेंगे। और बर्खास्त नहीं करने का मतलब यही है कि जिस तरह के पापों में, जिस तरह के कुकर्म में Satyendar Jain शामिल है, वो कई सारे राज केजरीवाल की जानता है और इसलिए उस पर कोई कार्रवाई नहीं हो रही है।
सत्ता में है तो भ्रष्टाचार कर रहे हैं, जेल के अंदर अय्याशी चल रही है, सत्ता का फायदा उठा रहे हैं।
सत्ता के नशे में तो ये मदमस्त हो चुका है, ये कई सारी गलतियां ऑलरेडी कर चुका है।
जी, अब दूसरी खबर में बात पश्चिम बंगाल में हिजाब पर बवाल की। कर्नाटक के बाद अब पश्चिम बंगाल में हिजाब पर विवाद शुरू हो गया है। घटना हावड़ा जिले के सांकराइल धुड़ागढ़ के आदर्श स्कूल की है। बवाल तब मचा जब कुछ छात्र स्कूल में छात्राओं के हिजाब का विरोध करने पहुंचे थे। हिंदू छात्रों का आरोप है कि अचानक से मुस्लिम लड़कियां हिजाब पहनकर आने लगी। इस पर कुछ छात्रों ने गले में भगवा गमछा पहनकर वहां पे पहुंच गए। स्कूल के अधिकारियों ने हिजाब पहनने वाली छात्राओं को स्कूल में जाने दिया, लेकिन भगवा गमछा पहने छात्रों को रोक दिया, जिसके बाद बवाल मच गया। स्थिति तनावपूर्ण होने पर पुलिस मौके पर पहुंची, जिसके बाद स्कूल में अशांति के चलते ग्यारहवीं और बारहवीं की परीक्षाएं भी रद्द कर दी गई। पहले कर्नाटक, उसके बाद अब पश्चिम बंगाल। एक्शन क्यों नहीं हो रहा?
देखिए, अभी तो खेल शुरू हुआ है। ये जो अचानक से लड़कियां हिजाब पहन के जाती हैं, ये कोई अपने आप कोई हिजाब पहनना नहीं चाहता। ये सब टेलीविजन टीवी के ऊपर डिबेट करने में कि हम स्वेच्छा से पहनते हैं, ये करते हैं, वो करते हैं, ये तमाम बकवास जो है वो टेलीविजन के डिबेट के लिए है। जहां भी इस तरह की घटनाएं हुई हैं, बाकायदा प्लान के तहत संगठन के द्वारा, जिहादियों के द्वारा, पीएफआई और उसके चट्टे बट्टे जो हैं उनके द्वारा बाकायदा इसे लॉन्च किया जाता है।
ये रिएक्शन है, वो रिएक्शन किस चीज का है वो दिखा नहीं रहे अभी टीवी पे। ममता बनर्जी ने दो दिन पहले घोषणा की कि जिस तरह से हरिद्वार में, जिस तरह से बनारस में गंगा आरती होती है, तो वहां की सरकार कोलकाता में भी वो गंगा आरती करना शुरू करने वाली है। तो अचानक से मुस्लिम संगठनों को लगा होगा कि ये तो ममता बनर्जी रास्ते से भटक रही है, ये हमारे वोट पे जीतती है, हमारे वोट से मुख्यमंत्री बनती है और ये गंगा आरती करवाएगी तो हिजाब स्टार्ट कर दो। इसी तरह की साजिशें हर जगह देश में चल रही है। ये लगातार जहां जहां जिहादी पकड़े जा रहे हैं, आतंकी पकड़े जा रहे हैं, ये कोई अनायास नहीं है। हिंदुस्तान के अंदर हिंदुस्तान के खिलाफ कुछ लोग जंग कर रहे हैं और वो कभी बॉम्ब विस्फोट में, कभी ऑटो में बॉम्ब रख करके, तो कभी सीएए, कभी एनआरसी और कभी हिजाब के नाम से वो सामने आता है। सवाल तो ये है कि हिजाब पहनी हुई लड़कियों को आपने अंदर जाने कैसे दिया, और अगर हिजाब पहनी लड़कियों को अगर आपने जाने दिया तो भगवा गमछे वालों को आप किस अधिकार से आप रोक रहे हो? ये तो बवाल मचेगा ही। तो अभी तो आज की ताजी ताजी घटना है ये, एक दो दिन में इस पर जम के राजनीति भी शुरू हो जाएगी।
मतलब साफ है ममता सरकार हिजाब विवाद को बढ़ावा दे रही है।
ममता सरकार तो चाहेगी कि इस पे विवाद ना हो, लेकिन ममता बनर्जी को जो समर्थन करने वाले लोग हैं, जो मुस्लिम वोट बैंक है, उसके जो संगठन हैं, उसमें जो जिहादी एलिमेंट है, वो नहीं चाहेंगे कि ये विवाद थमे।
जी, अब बात श्रद्धा मर्डर केस में आए नए और चौंकाने वाले खुलासे की। दरअसल मुंबई की श्रद्धा वालकर को बचाया जा सकता था। नए खुलासे में पता ये चला है कि श्रद्धा ने दो साल पहले ही 23 नवंबर 2020 को मुंबई के तुलिंज पुलिस स्टेशन में अपने बॉयफ्रेंड आफ्ताब अमीन के खिलाफ मारपीट की शिकायत दी थी। श्रद्धा ने शिकायत में आरोप लगाया था कि आफ्ताब उसके साथ मारपीट करता है और उसके माता पिता को इसकी जानकारी भी है। श्रद्धा ने यहां तक कहा था कि आफ्ताब उसे जान से मारने और टुकड़े टुकड़े करने की धमकी भी देता है, पर मुंबई पुलिस ने इस शिकायत पर कोई कार्रवाई नहीं की। ये तो बहुत बड़ा खुलासा है। उसने कोर्ट में शिकायत भी की, पुलिस स्टेशन में जाकर शिकायत की, पर एक्शन क्यों नहीं लिया गया?
भाई एक्शन इसलिए नहीं लिया गया कि लड़के का नाम आफ्ताब अमीन था, मुस्लिम था ये लड़का, और उस वक्त सेकुलर सरकार थी उद्धव ठाकरे जी की। नवाब मलिक जो पूरी तरीके से पुलिस के ऊपर कंट्रोल रखे हुए थे कि खबरदार किसी मुस्लिम के खिलाफ तुमने एफआईआर दर्ज की तो इसका तो जवाब तो देना पड़ेगा। देवेंद्र फडणवीस ने कहा है कि हम इसकी जांच करेंगे, भाई कार्रवाई क्यों नहीं हुई? एक लड़की ये लिख के दे रही है कि इसका बॉयफ्रेंड हमें टॉर्चर कर रहा है, मुझे मारने की धमकी दे रहा है, टुकड़े टुकड़े करने की धमकी दे रहा है, और पुलिस डर के मारे कि चूंकि ये मुस्लिम है, आपने लड़की के पिता से एक बार भी बातचीत करने की कोशिश नहीं की। बयान आया है श्रद्धा के परिवार से, उन्होंने कहा कि इस शिकायत के बाद, हालांकि पुलिस वाले कह रहे हैं कि फिर आपस में मेल जोल हो गया, लेकिन परिवार ये कह रहा है कि पुलिस ने कोई पहल नहीं की, एक फोन तक नहीं आया। ये तमाम पुलिस वाले जो पॉलिटिकल दलाल के रूप में काम करते हैं, सरकार का चेहरा देखकर, सरकार की नीति देखकर कानून व्यवस्था लागू करते हैं, उनके लिए सीख है। इस आफ्ताब अमीन को इस शिकायत के ऊपर बुला करके थानेदार ने डांट भी लगा दी होती ना, उसकी हिम्मत नहीं पड़ती कि श्रद्धा के ऊपर फिर वो हाथ उठा सके। काटने की बात तो बहुत दूर है। अब इसकी जांच होनी चाहिए कि भाई क्यों नहीं इसके ऊपर कार्रवाई हुई, किसका फोन आया था, किस वजह से पुलिस वालों ने एक्शन नहीं लिया, और जो लोग इसके गुनहगार हैं उसको सजा भी मिलनी चाहिए। राजनीति को देखकर आप लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करेंगे तो वो पुलिस तो किसी काम की नहीं रहेगी। वैसे भी उद्धव ठाकरे के ज़माने में मुंबई पुलिस किस तरीके से काम कर रही थी, ये तो किसी से ढकी छुपी बात है नहीं। पॉलिटिकल आदेश के ऊपर ही वहां पे काम हो रहा था।
दो साल पहले की ये शिकायत है जब महाविकास अघाड़ी की सरकार थी, अब वो चुप क्यों बैठे हैं?
देखिए, चुप रहने के अलावा क्या कर सकते हैं? अघाड़ी के समय क्या मुंबई पुलिस कर रही थी? उगाही का धंधा। भाई पुलिस वाले से तो ये उगाही करवा रहे थे, लॉ एंड ऑर्डर, किसी हिंदू बेटी को बचाने का इल्म तक नहीं था इनको, हू केयर्स। तो अब तो मामला खत्म हो गया, लेकिन देवेंद्र फडणवीस ने कहा कि इसकी जांच होनी चाहिए, तो वाकई इसकी जांच होनी चाहिए।
बिल्कुल। अब बात अगली खबर की। सुप्रीम कोर्ट ने चुनाव आयुक्त की नियुक्ति पर बड़ा दखल दिया है। चुनाव आयुक्त के तौर पर अरुण गोयल की नियुक्ति संबंधी फाइल मांगी गई है। कोर्ट ने कहा है कि सुनवाई शुरू होने के तीन दिन के भीतर नियुक्ति हो गई। कोर्ट ने कहा कि हम जानना चाहते हैं कि नियुक्ति के लिए क्या कुछ प्रक्रिया अपनाई गई। साथ ही सुनवाई के दौरान कोर्ट ने कहा मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति समिति में भारत के मुख्य न्यायाधीश को भी शामिल किया जाए। सीजेआई की एंट्री पर बड़ा आदेश, क्या मैसेज दे रहा है?
मुझे तो समझ भी नहीं आ रहा, अरे सुप्रीम कोर्ट के सीजेआई आके क्या कर लेंगे? सीजेआई का काम है अपॉइंटमेंट करना।
जस्टिस थॉमस एक के बाद एक बातें कहते चले गए कि भाई होना तो चाहिए टीएन सेशन के जैसा। अभी कोई आदमी ये कह दे कि फला फला चीफ जस्टिस के तरह ही सुप्रीम कोर्ट के जजेस होने चाहिए और थॉमस साहब उसके बराबर नहीं है, तो फिर कैसा लगेगा? सरकारें, सरकारी तंत्र व्यक्ति से नहीं इंस्टीट्यूशन से चलता है, और हर चीज में जुडिशरी ना घुसड़ दे, ये क्या मतलब है? Chief election commission chief justice की तरह एक संवैधानिक पोस्ट है। सुप्रीम कोर्ट के जजों को तो यह समझना चाहिए कि जजेस जो अपॉइंट होते हैं वो कौन करता है, तो सुप्रीम कोर्ट के कॉलेजियम ही। दुनिया में अकेला अजूबा केस है हिंदुस्तान में कि जजेस खुद ही जज को तय करते हैं कि कौन बनेगा जज। दुनिया में कहीं नहीं होता, इतनी जगह democracy है। तो यहां तो आप सब कुछ अपने हाथ में लिए हुए हो। तो भाई जजेस के सिलेक्शन में, कॉलेजियम में चीफ Election Commission क्यों नहीं हो सकता? ये सारी चीजें बेकार की बातें हैं। जुडिशरी का काम कानून को इंटरप्रेट करना, संविधान के मुताबिक सरकार चल रही है, संविधान के मुताबिक काम हो रहा है, उस हिसाब पे उस पे ही ध्यान रखना चाहिए। इसके अलावा जजेस को हर कमेटी में घुसा दिया जाए, अपॉइंटमेंट में घुसा दिया जाए, ये क्या जजेस के द्वारा देश चलाया जाएगा? इस तरह की बेकार की बातें democracy को कमजोर करने की चीजें हैं। हिंदुस्तान का संविधान बहुत ही क्लियर कट लेजिस्लेचर, जुडिशरी और एग्जीक्यूटिव के अधिकारों को बांटती है। सब लोग अपने दायरे में रहें तो वो देश के लिए, democracy के लिए बेहतर होगा।
बिल्कुल, आखिरी खबर पे नजर डाल लेते हैं।
यस,
अब आखिरी खबर में बात एक अहम मुलाकात की। एक दिवसीय बिहार दौरे पर आज Patna पहुंचे Aditya Thackeray. Aditya Thackeray ने तेजस्वी से तो मुलाकात की ही, फिर उसके साथ तेजस्वी यादव ने उनकी बिहार के सीएम नीतीश कुमार से भी मुलाकात कराई। इस दौरान तेजस्वी ने Aditya Thackeray को शॉल और लालू यादव की किताब भेंट की। दोनों के बीच में काफी देर तक बातचीत हुई। इस मुलाकात को लेकर कई सवाल खड़े हो रहे हैं, पर आदित्य का कहना है कि इस मुलाकात ने नई दोस्ती को जन्म दिया है। Patna में हुई ये खास मुलाकात 2024 को लेकर कहीं एकजुटता की कोशिश तो नहीं है?
देखिए ये तो losers of the world unite है ना भाई। 2024 में Aditya Thackeray क्या करेंगे, उद्धव ठाकरे क्या करेंगे और तेजस्वी यादव क्या करेंगे? इन लोगों से तो अपनी पार्टी, अपना राज्य नहीं संभला, न संभल रहा है। लेकिन एक इंटरेस्टिंग चीज है, पहले तमाम लीडर किसी ठाकरे से मिलने के लिए जाते थे तो उनको मातोश्री जाना होता था। अभी इनको दर दर की ठोकरें खानी पड़ रही है। कभी राहुल गांधी से मिलने जाना होता है तो कभी जनपद में हाजिरी लगाने जानी होती है, तो कभी बिहार पहुंच गए। तेजस्वी यादव के सामने गिड़गिड़ाने, आपने 2024 की बात की, उसकी बात नहीं है ये।
जी,
वहां पे जो बीएमसी चुनाव है उसकी कहानी है ये। बीएमसी में चुनाव होने वाले बिहारियों की संख्या बहुत ज़्यादा है बंगा मुंबई के अंदर। तो अब किस तरीके से, चूंकि बीजेपी बिल्कुल अलग हो गई है, शिवसेना टूट चुकी है, तो समर्थन के लिए कहीं ना कहीं तो हाथ फैलाना पड़ेगा।
माथा टेक रहे हैं।
तो ये माथा टेकने के लिए वही लालू यादव के बेटे मिले। लालू यादव का किताब पढ़ेंगे, भ्रष्टाचार में पीएचडी करनी है क्या? अजीब कहानी है, लेकिन खैर ये राजनीति है, बीएमसी चुनाव है। उद्धव ठाकरे, Aditya Thackeray को लगता है कि नीतीश कुमार और लालू यादव से दोस्ती करने पे बिहारियों और नॉर्थ इंडियंस के वोट शिवसेना उद्धव ठाकरे गुट को मिल जाएगा, तो उनको मुबारकबाद। ये एक स्ट्रेटजी के तहत ये मुलाकात हुई है। ये कोई राजनीति में कोई दोस्त नहीं होता। बीजेपी और शिवसेना की दोस्ती लोगों ने देख ली है। ये नई दोस्ती की शुरुआत और कब ये दुश्मन बन जाएंगे ये कहा नहीं जा सकता।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया बातचीत के लिए।
धन्यवाद।
तो खबरों का पंचनामा में आज के लिए फिलहाल इतना ही। देश विदेश की बाकी खबरों और उनके सटीक एनालिसिस के लिए देखते रहिए Capital TV. हमें लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और Capital TV को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार।